अच्छा भाई, अब हम बात करते हैं ज़रा पेपर टू के जो पेपर टू अटेम्प्टिंग गाइड जो है आप लोगों की, कि बस पेपर टू पे आप लोगों ने लाइक किस तरीके से उसको अटेम्प्ट करना है, वो सारी चीज़ें हम लोगों ने देखनी है। क्योंकि एक अगर प्लान आप लोगों के पास ऑलरेडी होता है कि इसी इसी अप्रोच को लाइक आप फॉलो करते हो तो थोड़ा बहुत आप लोग पेपर में जाके जब पेपर आता है तो उस वक्त आप लोग इतना ज़्यादा एक तरीके से पेपर प्रेशर जो होता है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो देखते हैं ज़रा इसको और समझने की कोशिश करते हैं कि आप लोगों का पेपर किस तरीके का आने वाला है, ताकि आप लोग मेंटली तैयार रहो। सही है, जितनी प्रिपरेशन थी वो तो कर ली अब आप लोगों ने जितनी कर सकते थे। सही है, तो मेंटली आप लोग तैयार रहो, आप लोगों को एकदम से पेपर देखने के बाद कुछ अजीब सा ना लगे और प्रेशर में आके कुछ भी ना करो। तो इस वजह से जो है अभी सुन लो, बहुत ज़रूरी क्लास है ये और बहुत ज़रूरी सेशन है, तो इसको ज़रा देख लेते हैं। देखो तैयारी तो अभी नहीं हो पाएगी, तैयारी तो मतलब जितनी आप लोगों ने कर ली वो तो कर ली, लेकिन एक मेंटली प्रिपेयर रहो कि कैसा पेपर आने वाला है और क्या नाइन अभी जितने भी सेशन हुए हैं, अभी जितने भी पेपर्स हुए हैं, सारे मैथ्स हो गए, फिजिक्स हो गए, उन सबको देखते हुए जो चीज़ हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं उसके लिए अब आप लोगों को तैयार रहना है मेंटली। सही है। अच्छा, अब कुछ चीज़ों को मैंने ज़रा डिवाइड किया है आप लोगों के पेपर के अंदर। इतनी ज़्यादा मैं मतलब कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है, स्लाइड्स वगैरह नहीं है, पेपर वेपर नहीं दिखा रहा मैं आप लोगों को, बस बेसिक सी बात करनी है आप लोगों के साथ कि पेपर टू जो है अब आप लोगों का किस तरीके का हो गया है 9618 के अंदर। आप लोग जो 9608 की प्रैक्टिस करते हो उसके बाद 9618 को देखते हो तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है उसमें ना। तो दोनों चीज़ों के बारे में बात करनी है आप लोगों से मैंने। अच्छा, अब जब हम पहले बात करते थे 9608 के अंदर, तो 9608 के अंदर मैं जब भी पेपर को डिवाइड करता हूँ, अगर आप लोग पुरानी वीडियोस को देखो ना, तो जब भी मैं पेपर को डिवाइड करता था तो मैं पेपर को दो हिस्सों में डिवाइड करता था। पहला था आपका थ्योरेटिकल पेपर एक, जिसमें आपके एरर्स वगैरह वो होते थे, और दूसरा होता था आपका प्रोग्रामिंग बेस्ड पेपर। लेकिन अब जो है वो सिनेरियो बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है 9618 के अंदर ख़ास तौर पे, और अब रिसेंट पेपर्स के अंदर ख़ास तौर पे। 2021 में भी एज सच पेपर नहीं था, फिर 2021 में भी 9608 का ही तकरीबन पैटर्न फॉलो होता था। अब ख़ास तौर पे जो रिसेंट पेपर्स हैं 2022 के, उनको अगर आप गौर से देखो तो उनका पैटर्न तकरीबन अच्छा खासा चेंज है। सही है। तो अब जो मैं क्वेश्चन को डिवाइड करता हूँ वो तीन अलग अलग सिनेरियोज में डिवाइड होते हैं अब आप लोगों के क्वेश्चंस। एक है नॉर्मल थ्योरी, जिसमें आप लोगों का कंटेंट आ जाता है, फॉर एग्जांपल एरर्स वगैरह हो गए आप लोगों के, आप लोगों की मेंटेनेंस वगैरह हो गई, टेस्टिंग्स वगैरह हो गई, उसके बाद बेसिक डेटा टाइप के क्वेश्चंस हो गए, उसके बाद आप लोगों का एक्सट्रैक्शन के क्वेश्चंस हो गए। ऑल्दो प्रोग्रामिंग में होता है, एक्सट्रैक्शन इज प्रोग्रामिंग, लेकिन फिर भी वो बहुत बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, उसको मैं प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर नहीं लेकर आता हूँ। सही है। तो वो सब चीज़ें जो हैं वो आप लोगों के थ्योरेटिकल क्वेश्चंस में आते हैं आपके। फॉर एग्जांपल एरेज के क्या फ़ायदे हैं उसमें, फिर आपका फाइल्स के क्या फ़ायदे हैं, एब्स्ट्रैक्शन क्या चीज़ होती है, डिकम्पोजिशन क्या है, स्टेप वाइज रिफाइनमेंट क्या है, एल्गोरिथम क्या होता है, बेसिक डेफिनेशंस क्या हो गई आपकी, एक फंक्शन के हेडर के अंदर क्या क्या इन्फॉर्मेशन है, ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब आप लोगों की थ्योरेटिकल चीज़ें हैं जो कि आप लोगों की थ्योरी बेस्ड हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं अब जो ख़ासतौर पे जो पहले था सिनेरियो, उसमें फ्लो चार्ट हो गया, स्ट्रक्चर चार्ट हो गया, ये सब भी आपका थ्योरी के अंदर आता है। इसमें इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, सही है, बस आपने परफॉर्म करना होता है। अगर इसकी प्रैक्टिस की हुई हो तो उसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। फ्लो चार्ट्स हो गए, ट्रेस टेबल हो गई, स्टेट ट्रांजिशन डायग्राम्स हो गई, स्ट्रक्चर चार्ट हो गए, तो ये सब चीज़ें क्या है, ये सब थियोरेटिकल आप लोगों के पेपर्स हैं। अच्छा, उसके बाद हमारे पास जो दूसरा जो एडिशनल एक चीज़ ऐड हुई है इसमें, जो पेपर के अंदर आपको देखने को मिलता है, पहले सूडो कोड जो है उन्होंने बहुत ज़्यादा कर दिए थे, ख़ास तौर पे 2021 के अंदर और 2020, हाँ 2021 में कोई सूडो कोड बहुत ज़्यादा कर दिए थे, और आपके जो थियोरेटिकल क्वेश्चन थे जो कि आपका अराउंड थर्टी टू फोर्टी मार्क्स देते थे वो बिल्कुल भी नहीं थे, सही है। अब जो है इन्होंने सूडो कोड कम कर दिए हैं, सूडो कोड हैं अभी भी उतने ही हैं, लेकिन सूडो कोड कम हो गए हैं और कॉन्सेप्चुअल प्रोग्रामिंग थ्योरी जो है उन्होंने इंक्रीज कर दी है। मतलब क्या इसका मतलब है, इसको समझते हैं ज़रा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करता हूँ problem solving, programming problem solving की, तो ये प्रॉपर जो एक मॉड्यूल बेस्ड क्वेश्चन आता है ना आपका, जिसमें आपको तीन से चार मॉड्यूल्स दिए दे, दे देते हैं, वो आपको एक बड़ा क्वेश्चन होता है, वो अराउंड ट्वेंटी मार्क्स कुछ twenty fifteen to twenty marks question होता है, जिसमें दो अलग अलग मॉड्यूल्स होते हैं, उनको आप लोगों को प्रॉपर कोड करना होता है, उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी होते हैं थ्योरेटिकल। तो वो आप लोगों का बेसिक बिग एक तरीके से बड़ा क्वेश्चन है जो कि आपको आ सकता है, मॉड्यूल का क्वेश्चन, जिसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा सोचना पड़ेगा, सही है। उसके बाद जो है आपके कॉन्सेप्चुअल थ्योरी के प्रोग्रामिंग रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। ये क्या चीज़ है भाई, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, इसको समझते हैं। अब आप लोगों के वो कुछ छोटे छोटे कोड्स दे रहा है आप लोगों को। छोटे छोटे कोड्स मतलब वो कभी कह देता है कि मिड के फंक्शन बनाना है लेफ्ट और राइट को इस्तेमाल करते हुए, कभी कह देता है फाइल को बस रीड करो, इसमें से ये चीज़ करो। बेसिक क्वेश्चन होता है, चार पाँच मार्क का, सात मार्क का सवाल होता है, एक सवाल होता है, लेकिन उसके बाद जो है वो थ्योरेटिकल क्वेश्चन देता है उससे रिलेटेड। वो कभी कहता है कि इसको आप लोग बबल सॉर्ट के कोड को इंग्लिश में लिख कर दो, उसके बाद वो आप लोगों को बोलता है अगर ये चीज़ इस तरीके से करते, अगर ये चीज़ एफिशिएंट बनानी हो तो क्या करेंगे, अगर इस एरे को इस्तेमाल करते, अगर इसकी जगह टू डायमेंशनल एरे को इस्तेमाल करते तो क्या करते, अगर हम लोग फॉर एग्जांपल अगर इसमें बेहतर लूप कौन सा रहेगा, इसमें हम लोग वाइल लूप क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके लिए हम लोग फॉर लूप क्यों नहीं इस्तेमाल करें, फॉर लूप क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। उसके बाद अगर काउंट कंट्रोल लूप है, हमें अगर नंबर ऑफ आइटरेशंस पता है तो हम लोग फॉर लूप इस्तेमाल करेंगे। ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब आप लोगों का कॉन्सेप्चुअल प्रोग्रामिंग थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, जो कि आप लोगों को कुछ याद नहीं करना है इसके अंदर, इसमें कुछ भी याद करने वाली चीज़ नहीं है। जो ऊपर वाली थ्योरी, ये सब इसमें याद करने वाली चीज़ें अच्छी खासी हैं, प्रोग्राम डेवलपमेंट साइकिल हो गई, वो सब चीज़ें आ गई आप लोगों की। तो मेन चीज़ क्या है, कॉन्सेप्चुअल प्रोग्रामिंग थ्योरी। तो इस चीज़ के लिए तैयार रहना है आप लोगों ने। कैसे, मैं बताता हूँ आप लोगों को अब। अच्छा, अब आप लोगों के दो घंटे का पेपर है भाई, तो दो घंटे को पेपर को अगर तुम लोग सही से लेके नहीं चले तो बहुत मसला हो जाएगा।
पेपर को पूरा स्टार्टिंग में बस पेपर लो और सिर्फ पूरा पेपर रीड करो, कोई परेशान होने वाली बात नहीं है इसके अंदर कि आप लोग जो हो फुल ब्लैंक होके बैठ जाओ कि भाई ये क्या चीज़ आ गई, ये सब चीज़ें छोड़ दो, कोई मसला नहीं। हमेशा कभी भी लॉजिक फ़ौरन क्लिक नहीं होती है, ये चीज़ दिमाग में बिठा लो अपने कि कभी भी कभी भी ऐसा नहीं होता। इवन कि अगर मैं पेपर देने जाऊँगा, इवन कि अगर मैं कोई क्वेश्चन भी देखता हूँ ना, तुम लोगों ने मुझे खुद सॉल्व करते हुए देखा है क्वेश्चंस को, तो मैं भी फ़ौरन मेरे दिमाग में क्लिक नहीं होती, मैं एक दफ़ा गलती कर देता हूँ, ठीक है, गलती होगी कोई मसला नहीं, वापस से सही हो जाएगी, लेकिन ये चीज़ अपने दिमाग में बिठा लो कि फ़ौरन प्रॉब्लम आपकी जो है वो फ़ौरन क्लिक नहीं होगी आपको, हमेशा कभी भी ऐसा नहीं होता। जब मेरे साथ नहीं होता तो आप लोगों के साथ क्यों नहीं होगा, सही है। तो बिल्कुल यही सेम सिनेरियो कि कभी भी आप लोगों के पास जो क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है स्टार्टिंग में ही फ़ौरन के भाई अच्छा ये तो हो ही नहीं सकता, ये जैसे ही माइंडसेट आया ख़त्म, उसका बस आप समझ लो कि बस पेपर ख़त्म आप लोगों का, कोई फ़ायदा नहीं उसको आगे करने का। तो इस चीज़ के लिए तैयार रहो, इस इस चीज़ को अपने दिमाग में बिठा लो, कुछ भी हो, कोई भी कोड हो, कोई भी क्वेश्चन आ जाए, किसी भी तरीके का क्वेश्चन हो, ऐसा लग रहा हो कि पता नहीं क्या दे दिया उन्होंने, लेकिन उस क्वेश्चन को देख के ये मत अभी से दिमाग में बिठा लेना कि भाई ये सॉल्व ही नहीं हो सकता है, सही है, क्योंकि वो सॉल्व हो सकता है, उसका सोल्यूशन मौजूद है और उसका सोल्यूशन बहुत ज़्यादा आसान है अगर उसके बारे में सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा सुकून से सोचो। अच्छा, अब जो दो घंटे हैं उसको हम लोगों ने कैसे अपना यूटिलाइज करना है, सबसे ज़्यादा जो सबसे कम टाइम जो है वो हम लोग देंगे थ्योरी को, और सबसे पहला काम हम लोग का यही है। हम लोगों ने जितने थियोरेटिकल क्वेश्चन हैं, क्वेश्चन वन टू जो स्टार्टिंग के हैं, ट्रेस टेबल्स के क्वेश्चंस हो गए, ट्रेस टेबल का क्वेश्चन देखना है पहले अटेम्प्ट करके कि अगर जल्दी जल्दी हो रहा है ना तो जल्दी जल्दी से ट्रेस टेबल को भी साइड पे कर देना, ताकि तुम्हारी एक टेंशन खत्म हो जाए कि भाई हाँ बड़े बड़े क्वेश्चन जो हैं वो सब खत्म हो चुके हैं तुम लोग के। थियोरेटिकल क्वेश्चंस करने हैं, ट्रेस टेबल हो गया, फ्लो चार्ट्स हो गए, स्ट्रक्चर चार्ट्स हो गए, स्टेट ट्रांजिशंस हो गई, प्रोग्राम डेवलपमेंट साइकिल हो गई, एरर्स, मेंटेनेंस, ये सब चीज़ें आप लोगों के थ्योरी के अंदर आप लोग ने परफॉर्म करनी है फ़ौरन, सबसे पहला काम। और ये काम जितना तेज़ कर सकते हो, इसमें कोई वो नहीं करना, सुस्ती नहीं करना और इसमें सोचना मत इतना ज़्यादा, जितना जल्दी ये काम आप लोग कर सकते हो थ्योरी का, ये आप लोगों ने अटेम्प्ट करना है हर सूरत में, सही है। समझ लो टाइम मैं नहीं एलोकेट कर रहा क्योंकि हर कोई हर कोई जो है वो मैनेज नहीं कर पाता, फिर आप लोग और प्रेशर लोगे इसको, तो सुकून से करो, कोई वो नहीं है, अपना टाइम खुद एलोकेट करना, लेकिन बस ये दिमाग में रखना है कि इसमें हल्का नहीं पड़ना है, कुछ भी हो जाए थ्योरी के क्वेश्चंस जो हैं वो बिल्कुल भी आहिस्ता नहीं करने, जितना तेज़ काम कर सकते हो थ्योरी के क्वेश्चन में काम करना है। फिर उसके बाद आती है बात कॉन्सेप्चुअल प्रोग्रामिंग थ्योरी के, फिर उसके बाद आपके पास कोड्स आएंगे जो कि छोटे छोटे कोड्स होंगे, उनके बारे में आप लोगों ने सोचना स्टार्ट करना है, सही है। अच्छा, बल्कि एक काम करना कि कॉन्सेप्चुअल प्रोग्रामिंग के जो छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं ना उनको अभी फिलहाल अटेम्प्ट मत करना, अगर आसान हो, अगर आसान हो, सिंपल है, बेसिक है, फाइल का क्वेश्चन था, रीड करना था, एक्सट्रैक्ट करना था, प्रिंट करना था, बेसिक क्वेश्चन है, एरे का क्वेश्चन था, इधर से वैल्यू उठानी थी, उधर डालनी थी, बेसिक क्वेश्चन है। तो फौरन अगर क्लिक हो रहा है ना, अगर फौरन क्वेश्चन को पढ़ा, फौरन क्लिक हो गया, तो भाई फौरन कर लो उसको, क्योंकि अपने मार्क्स हम लोगों ने जितना जितना जल्दी हम लोग मार्क्स अपने सिक्योर कर सकते हैं, हम लोग मार्क्स सिक्योर करेंगे। कभी कभार ये होता है कि वो आप लोगों का कॉन्सेप्चुअल जो क्वेश्चंस होते हैं, छोटे क्वेश्चन जो होते हैं सूडो कोड रिलेटेड, वो बहुत आसान होते हैं, और आपका जो मॉड्यूलर क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल आ जाता है, और कभी ऑपोजिट हो जाता है कि वो मॉड्यूलर क्वेश्चन बहुत ही बेसिक दे दिया उसने, लेकिन कॉन्सेप्चुअल जैसे लास्ट ईयर हुआ था बच्चों के साथ कि मिड का फंक्शन बनाने को दे दिया, फाइल की आखिरी आखिरी तीन लाइनें प्रिंट कर दो, तो ये सब क्या है, ये डिफिकल्ट क्वेश्चन हैं। तो हम अगर इस तरीके का पेपर आता है ना, जैसे हम लोग अभी जैसे मैंने तुम लोगों को रेफरेंस दिया जिसमें हम लोग ने वो देखा कि भाई आप लोगों का एक पेपर, एक, एक ही पेपर के अंदर मिड का फंक्शन भी बोल दिया और बोल रहा है लास्ट लाइन तीन फाइल की लास्ट थ्री, थ्री लाइन्स प्रिंट करो, तो ये बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, इनके बारे में आपको सोचना पड़ता है, आप पहले देख के हर कोई नहीं अटेम्प्ट कर सकता, ये डिस्टिंक्शन लेवल क्वेश्चन है, सही है। तो अब आपने देखा इनको, आपने इग्नोर मारना है, सही है, छोड़ दो उसको, कोई मसला नहीं, छोटे क्वेश्चन है छोड़ दो। प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग पे जाओ, जो मॉड्यूलर क्वेश्चन है, जो बड़ा क्वेश्चन है, जो तीन चार मॉड्यूल्स दिए हुए होते हैं आपको, उनको प्रोग्राम करने को बोलता है, उस पर अपना फुल टाइम इन्वेस्ट करो। टाइम इन्वेस्ट करने से मतलब क्या है, फिर बोल रहा हूँ कि भाई आप लोगों का कोड करना बहुत ज़्यादा आसान होता है। अगर तुम लोगों को कोड मैं साइड में रख के दे दूँ, तुम लोगों को मार्क्स में रख के दे दूँ, तुम लोगों को पाँच से दस मिनट भी नहीं लगने कोड करने में, सही है। मैक्सिमम पाँच मिनट, पाँच मिनट भी बहुत बता रहा हूँ, तुम लोग एक दो मिनट में भी कर सकते हो कोड अगर सामने रखा हो तो, अगर तुम लोग के दिमाग में कोड मौजूद हो तो, अगर रट्टा लगाया वो जैसे बबल सॉर्ट कोड होता है, याद होता है, अटेम्प्ट कर लिया, दो मिनट का काम होता है आप लोगों के लिए। लेकिन यहाँ पे क्या सिनेरियो है, यहाँ पे जो सिनेरियो है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ टाइम जो है वो सोचने का टाइम है। नहीं समझ आ रही, लॉजिक बिल्ड नहीं हो रही, एग्जाम्पल डाटा इस्तेमाल करो, रफ पेपर इस्तेमाल करो, डायग्राम्स बनाओ, समझो चीज़ों को, ब्रेक डाउन करो, एक ऐसे सोचो कि भाई तुम लोगों को इससे पैसे मिलने इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने से, सही है, कुछ भी हो जाए, बस थोड़ा बहुत अपने माइंडसेट को चेंज करो और बोलो कि तुम कर सकते हो, कुछ भी हो जाए। कोई भी ऐसा सवाल है, मुश्किल नहीं होता सवाल आप लोगों के, सिर्फ उसकी लॉजिक तक पहुंचना है, ट्रांसलेट करो, वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेट करो, हर एक एक वर्ड को ट्रांसलेट करना है, ट्रांसलेट अपनी ओन लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया, उसको समझा, समझने के बाद आपने उसकी एक एग्जाम्पल डाटा देखा, सब चीज़ें बिल्ड की, प्रॉपर अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व किया, उसको ब्रेक डाउन किया, फिर उसको अटेम्प्ट करने बैठे कि अच्छा अगर मैं इसमें फॉर लूप लगाता हूँ तो ये होगा, अगर मैं इसमें वाइल लूप लगाता हूँ तो ये होगा, मुझे आइट्रेशंस नहीं पता तो मुझे ये पता है तो मुझे वो नहीं पता, सब चीज़ें आपने देखी हैं, उसको अपनी बिल्डिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स के आपने इस्तेमाल करते हुए अपना प्रोग्राम बिल्ड किया अपने दिमाग के अंदर, फिर उसको अटेम्प्ट करना स्टार्ट किया। ये मत करना कि मैं पेंसिल से कर रहा हूँ पहले फिर मैं पेन से कर रहा हूँ, नहीं, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। सुकून से बैठ गए, पहले दिमाग के अंदर कोड बनाओ, जब बन जाए फिर पेपर पे कोड करना स्टार्ट करो। ये हो गया। उसके बाद आप, आप जब ये चीज़ें कर ली, फिर आ जाओ वापस से कॉन्सेप्चुअल प्रोग्रामिंग थ्योरी जो कि छोटे कोड्स होते हैं, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस होते हैं related to that particular program, सही है। तो उसके अंदर आपने अपना टाइम इन्वेस्ट करना है प्रॉपर। ये दो चीज़ें टाइम इन्वेस्टमेंट आप लोगों की इसमें ज़रूरी है प्रॉपर, कि भाई अच्छा खासा इसमें टाइम देना है। तो थ्योरी में जितना टाइम बचाओगे वो सब इसमें तुम लोग दे सकते हो, सही है। और जो कोड फंस जाए, जो कोड समझ आ रहा है कि भाई तुम लोग नहीं कर सकते, उसका अगर एक मॉड्यूल नहीं हो पा रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि तुम लोग दूसरा मॉड्यूल भी नहीं कर सकते। उसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ के जो चीज़ वो रिटर्न कर रहा है उसको इस्तेमाल करके दूसरा मॉड्यूल भी क्रिएट कर सकते हो, सही है। तो अपना टाइम नहीं ज़ाया करना, अपने मार्क्स को सिक्योर करो। थ्रेशोल्ड बहुत नीचे होता है इसका तो, लेकिन फिर भी लोग जो हैं वो दस मार्क पंद्रह मार्क्स भी नहीं स्कोर कर पाते इस पेपर में। तो अपना दिमाग थोड़ा सा खोल के रखो और सो जाना भाई प्लीज़। और जितना माइंड फ्रेश होगा उतना अच्छा पेपर होगा, उतना तुम लोगों को सोचने को मिलेगा, सही है। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स तुम लोगों को आती है, तुम लोगों को कोड्स करना आते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने आप पे भरोसा रखो और क्वेश्चन को बहुत सुकून से पढ़ो, हर एक एक लाइन को अंडरलाइन करो, उसका क्या मतलब समझाना चाह रहे एग्जामिनर, इस चीज़ को प्लीज़ अपने दिमाग में बैठा लो, तुम लोग कोड कर सकते हो। बस सिर्फ ये अभी सोच के जाओ कि कोई भी कोड आ जाए, कोई भी प्रॉब्लम सॉल्विंग का कोड आ जाए, कोई टेंशन ही नहीं है तुम लोगों को, किस किसी भी तरीके का कोड दे दे वो, तुम लोगों को टेंशन नहीं होनी चाहिए। इस चीज़ के दिमाग में बैठा लो अपने कि भाई कुछ भी कोड दे दे मुझे, मैं उसको ब्रेक डाउन कर सकता हूँ। बस उसको अंडरलाइन करो, हर एक एक वर्ड को समझो, ट्रांसलेट करो, क्यों कह रहा है, हर एक एक वर्ड, एक एक डॉट, एक एक एस, कुछ भी, एक एडिशनल कॉमा, कुछ भी हो, हर चीज़ का मकसद है। कोई भी चीज़ अगर एग्जामिनर दे रहा है तुम लोगों को, उसका कोई ना कोई मकसद है। एग्जाम नहीं समझ आई वर्डिंग, एग्जाम्पल डाटा देखो, सही है। तो इस चीज़ को अपने दिमाग में बिठा लो, कोड तुम कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ समझ नहीं पा रहे हो। तो वो समझने के लिए तुम लोगों को क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन को रीड करो, प्रॉपर डिटेल समझो, नहीं लॉजिक बन रही कोड करो, कोई मसला नहीं, बस रैंडम कोड कर दो, लेकिन ये लास्ट वर्स्ट के सिनेरियो, बिल्कुल आखिर वाला सिनेरियो तो नहीं हो रहा, basic header, footer, declaration, basic logic, for loop, थोड़ा बहुत इंडेंट, एक एक एलिमेंट को एक्सेस कर लिया, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ लिख कर आओ, खाली मत छोड़ना बस, सही है। कोड करो, प्रॉपर करो, सही से करो और सोचो, बहुत ज़रूरी है सोचना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है जी। Best of luck for your exams. दुआओं में सब एक दूसरे को याद रखें भाई, इंशाअल्लाह नमाज वमाज पढ़ के जाना सब, यहाँ पे भी दुआएं कर रहे हैं आप लोगों के लिए, बाकी इंशाअल्लाह गुड लक, सही है जी, अल्लाह हाफिज़।